So welcome back to my channel. तो दोस्तों कल है मंडे नाइट रॉ का शो, जहां पर डब्ल्यू डब्ल्यू ने पांच चीज़ें ऑफिशियल की हैं, जो कि मेरे हिसाब से पांचों ही चीज़ें काफ़ी गजब की हैं। तो आप लोग इस वीडियो को कृपया करके एंड तक देखना, ज़्यादा लंबी मैं इस वीडियो को रखूँगा नहीं। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम लोग अपनी इस नई वीडियो को शुरू करते हैं। तो कल है जो मंडे नाइट रॉ का शो, वहाँ पर डब्ल्यू डब्ल्यू ने पाँच चीज़ें ऑफिशियली अनाउंस की हैं। पहली चीज़ की बात कर लें तो एक वन ऑन वन मैच होने वाला है मिज एंड हमारे बॉबी लैशली के बीच, जो कि एक होगा नॉन टाइटल मैच। और यहाँ पर मेरे हिसाब से डेक्स्टर ल्यूमिस ज़रूर से कुछ ना कुछ करने आएंगे, क्योंकि लास्ट टाइम या फिर कहते हो लास्ट रॉ में उन्होंने किडनैप किया था हमारे मिज को। तो इस बार देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि इस मैच में कौन जीतता है। वैसे मेरे हिसाब से बॉबी लैशली जीत जाएंगे, क्योंकि अभी उनका जो करियर है वो एकदम पीक पे चल रहा है। तो बॉबी लैशली मेरे हिसाब से इस मैच में फेवरेट हैं कि वो हरा देंगे कल के मंडे नाइट रॉ में मिज को। बाकी देखना इंटरेस्टिंग रहेगा कि डेक्स्टर ल्यूमिस का क्या कुछ होता है इस मैच में। और जो दूसरी चीज़ है जो कि हमारी ब्लड लाइन वाली, मतलब रोमन रेंस तो नहीं आएंगे, लेकिन सैमी ज़ेन एंड हमारे ऊसोस मिलके रिप्रेजेंट करेंगे ब्लड लाइन को मंडे नाइट रॉ के अंदर। ऐसा कुछ डब्ल्यू डब्ल्यू ऑफिशियली अनाउंस कर रही है। तो यहाँ पर मतलब रिप्रेजेंट पता नहीं क्या ही करेंगे, शायद प्रोमो वगैरह कुछ होगा, और maybe Sami Zayn and Jey Uso के बीच में कुछ हम सभी को आनाकानी देखने को मिल सकती है। और आनाकानी से मेरा मतलब है कुछ बहसबाजी देखने को मिल सकती है। और क्या पता इन तीनों सुपरस्टार को कोई इंटरप्ट करे। अब वो सुपरस्टार्स कौन होंगे वो भी देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा। लेकिन मुझे समझ में नहीं आया ब्लड लाइन को रिप्रेजेंट करना, तो डब्ल्यू डब्ल्यू क्या पता क्या सेगमेंट डालती है कल के रॉ के शो में। तीसरी जो चीज़ डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियल की है जो कि होगा वुमेंस टैग टीम चैंपियनशिप्स का फाइनल मैच। और यहाँ पर कल हम सभी को न्यू चैंपियंस देखने को मिलेंगे। अब इस मैच में क्या हो सकता है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैच इसका है, तो मैच है डेकोटा काई एंड इयो स्काई वर्सेस राकेल गोंड्रियाज एंड हमारी अलिया के बीच। तो ये फाइनल्स होने वाला है कल के शो में। अब पता नहीं थोड़ी बहुत एक्साइटमेंट क्यों है, वो इसलिए है क्योंकि इस मैच में मे भी हम सभी को रेसलिंग काफ़ी बढ़िया देखने को मिल सकती है। और मैं ये सोच रहा था कि यार I think last raw है इस बार का, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो यार यहाँ पर चीज़ें मतलब ऐसी होनी चाहिए थी कि यहाँ से कुछ ऐसा देखने को मिले कि क्लैश ऑफ द कैस्टल में फाइनल्स हो। अब क्या पता डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा करवा दे, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि क्लैश ऑफ द कैस्टल में फाइनल हो, जहाँ पर new women's tag team champions हम सभी देखने को मिले। बाकी भाई ट्रिपल एच का दिमाग जो भी हो, क्या पता कल के रॉ में ही हम सभी को न्यू चैंपियंस देखने को मिले, क्योंकि कल है फाइनल्स मैच। और देखो कौन जीतता है इन दोनों टीम्स में से। बाकी कोई ट्विस्ट आ जाए तो भाई मज़ा आ जाएगा। बाकी जो चौथी चीज़ डब्ल्यू डब्ल्यू ने ऑफिशियली अनाउंस की है जो कि हमारा कर्ट एंगल का रिटर्न। और अब पता नहीं डब्ल्यू डब्ल्यू ने सडनली क्यों अनाउंस किया कि कर्ट एंगल आ रहे हैं वापस। अब क्या पता भाई क्लैश ऑफ द कैस्टल में उनकी कोई अपीयरेंस हो, या फिर वो कुछ बताने आ रहे हों, या फिर अपने फ्यूचर के बारे में कुछ बात करने आ रहे हों कि रेसलिंग का इनका क्या कुछ फ्यूचर है, और कोई रिटायरमेंट मैच, क्या पता कल कोई उन्हें कोई इंटरप्ट करे आके, क्या पता और भी नहीं आ जाए, कुछ कह नहीं सकते हैं, लेकिन कुछ भी हो सकता है। और कल के शो में कर्ट एंगल का क्या कुछ रोल होगा उसके लिए मैं थोड़ा सा एक्साइटेड हूँ। और क्या पता मे बी वो कोई प्रोमो कट करके चले जाए, कोई बड़ी अनाउंसमेंट हो जाए, तो देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगा कि कल के रॉ के शो में कर्ट एंगल का क्या कुछ रोल होता है। बाकी आप लोग कितने एक्साइटेड हो तो कमेंट करके बता सकते हो।
और जो लास्ट फाइनल चीज़ है कल के रॉ के शो में, जो कि होगा सेथ रॉलिंस एंड रिडल का एक फेस टू फेस वाला सेगमेंट। अब डब्ल्यू डब्ल्यू से एंड में रखेगी या फिर बीच में, वो भी देखेंगे क्या कुछ होता है। लेकिन इस फेस टू फेस वाले सेगमेंट में ज़रूर से ऐसा कुछ होगा जो कि हम सभी को हाइप कर देगा क्लैश ऑफ द कैसल के लिए। अब ऑलरेडी मैं इस मैच के लिए हाइप हूँ, लेकिन भाई और ज़्यादा हाइप हो जाएंगे हम लोग कल रॉ के शो से। और लास्ट वीक हम सभी का देखने को मिला था कि भाई शो स्टार्ट हुआ, बीच में दोनों लड़ने आ गए, उसके बीच बीच में भी हम सभी को देखने को मिले थे, बैक स्टेज फाइट भी हुई थी। तो इस बार देखना इंटरेस्टिंग रहेगा क्योंकि यार इस बार तो दोनों आमने सामने है ना, इस बार तो रिंग में देखने में मज़ा आएगा कि कौन किसको ज़्यादा पीटता है। बाकी कल का शो मेरे सबसे काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि जो पांच चीज़ें हैं वो काफ़ी डेफिनेटली बेटर हैं कल के रॉ के शो के लिए। बाकी आप लोग कमेंट करके बताओ कि आप लोग कितने ज़्यादा एक्साइटेड हो कल होने वाले मंडे नाइट रॉ के शो के लिए। सो वेल हमारी जज की वीडियो थी वो वहीं तक की थी। अगर पसंद है तो लाइक करना कहीं मत जाना, चैनल को सब्सक्राइब, नोटिफिकेशन बेल को ऑन, ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप सभी तक पहुंचती रहे। So we will see my next video. Bye bye.